गाजर का पौधा धनिया के पौधे जैसा होता है और धनिया से बिल्कुल मिलता जुलता दिखता है। और गाजर के जो पौधा होता है उसकी जो जड़ होती है वही गाजर होती है और वो स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। आइए आपको सीधे खेत में ले जाकर आपको दिखाते हैं कि गाजर का पौधा किस प्रकार का होता है और वो कितना बड़ा होता है और वो गाजर ज़मीन के अंदर किस प्रकार से लगा होता है, ये पूरा आपको मैं दिखाता हूँ। और साथ ही आज की इस वीडियो में गाजर खाने के क्या-क्या फ़ायदे हैं, गाजर खाने से स्वास्थ्य को कौन-कौन से लाभ मिलते हैं, इसके अलावा गाजर में कौन-कौन से पोषक तत्व हैं, इन सब की जानकारी इसमें मिलेगी। और गाजर किस समय खाना सबसे अच्छा माना जाता है, सुबह खाना अच्छा माना जाता है या दोपहर को या रात को, आप किस समय गाजर खाएँ तो उससे आपको कुदरती पोषक तत्व ज़्यादा से ज़्यादा मिलेंगे। इन सब चीज़ों की जानकारी इस वीडियो में है और इसको अंत तक देखिए, क्योंकि ये खाने पीने की चीज़ों से ही हमें बीमारियां आती रहती हैं और हम जो है ना कौन सी चीज़ किस समय पे खाना है यही गलती करते रहते हैं। तो आइए आपको बताते हैं कि गाजर किस प्रकार का ये पौधा होता है। ये देखिए, इस प्रकार से गाजर का पेड़ खेतों में लगा होता है और बिल्कुल धनिया के पत्तियों जैसा ही इसकी भी पत्तियां होती हैं। ये देखिए, और ये जो है ज़मीन के अंदर इसका ये जो रूट होती है इस पौधे की, वही गाजर में कन्वर्ट हो जाती है। ये देखिए, इस प्रकार से ये पौधा तैयार हो जाता है और यही गाजर उखाड़ उखाड़ के मार्केट में बिकती जो हम लोग खाते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फिर आप हमसे सीधे तौर पर जुड़ जाएंगे और आपको देखिए नित नित नई नई जानकारियाँ मिलेंगी जिससे आपके स्वास्थ्य को बहुत अच्छे फ़ायदे मिलेंगे। हमारे देश की जो आयुर्वेदिक औषधियाँ हैं, इन औषधियों में इतने दिव्य औषधि गुण हैं कि ये एक एक पौधा पूरा का पूरा मेडिकल स्टोर है। हर सैकड़ों रोग उस एक पौधे से दूर होते हैं, लेकिन उसको किस प्रकार से हमें प्रयोग करना है इससे हम लोग अनजान बने हुए हैं, जानना ही नहीं चाहते हैं। तो आप लोगों से विनम्र निवेदन है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें और आयुर्वेद को जो है ना पुनः स्थापित करने में मदद करें। आइए आपको बताते हैं कि गाजर खाने से क्या फ़ायदे मिलते हैं। पहला फ़ायदा, गाजर का एक गिलास रस जो होता है वो पूर्ण भोजन के रूप में होता है। इसके सेवन से रक्त में वृद्धि होती है और आलस दूर होते हैं और शरीर में चुस्ती फुर्ती आती है। दूसरा फ़ायदा है, गाजर की 100 ग्राम मात्रा में 5 ग्राम शर्करा होती है, इसलिए मधुमेह से पीड़ित जो हमारे दोस्त मित्र हैं वो इसको सीमित मात्रा में ही खाएं। वैसे भी सीमित मात्रा में गाजर को सभी व्यक्तियों को खाना चाहिए। तीसरा फ़ायदा, गाजर का रस पोषण से भरपूर होता है। गाजर का रस पीने से अथवा कच्ची गाजर खाने से शरीर को कई प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन, खनिज, फाइबर प्राप्त होते हैं जो हमारे शरीर को स्वस्थ और निरोगी बनाने में मदद करते हैं। दोस्तों मित्रों देखिए, गाजर में कौन-कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं। इसमें vitamin A, B, C, D, E, G और के, और इसके अलावा beta carotene, niacin, riboflavin, thiamine, calcium, लौह तत्व, magnesium, phosphorus, potassium, sodium, fibre, वसा, प्रोटीन होता है, जो हमारे शरीर के कई रोगों को रोकथाम में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है गाजर। और इसके इस और हमारी जो इन सब चीज़ों की ज़रूरत बॉडी को रोज़ पड़ती है, उसकी भी पूर्ति होती है। पांचवा फ़ायदा, यदि बच्चों की आंतों में कीड़े हैं, देखिए कितना महत्वपूर्ण फ़ायदा है, तो गाजर खाने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। गाजर का रस भी पिला सकते हैं और गाजर बच्चों के स्वास्थ्य के लिए बहुत ही आवश्यक है। तो मित्रों, गाजर खाने से पाचन तंत्र मजबूत होता है, कब्ज का खात्मा करती है गाजर, आंतों की पाचन शक्ति को बढ़ाती है। यदि पाचन शक्ति अत्यधिक कमज़ोर है तो गाजर को उबाल कर खाना चाहिए। सातवां फ़ायदा, आंखों की रोशनी बढ़ाने में गाजर अत्यधिक लाभकारी है। यह आंखों के लिए वरदान साबित हो सकता है। गाजर में बीटा कैरोटीन होता है, ये आंखों की सभी तरह की कमजोरियों को दूर करता है और आयुर्वेद में गाजर को आंखों की सर्वश्रेष्ठ औषधि कहा गया है। आठवां फ़ायदा, कैंसर के लिए बहुत ही अत्यधिक फ़ायदेमंद है। गाजर जो में कई प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट विटामिन होते हैं जो कैंसर की सेल्स को नष्ट करती हैं और सभी प्रकार के कैंसर में गाजर लाभदायक होती है। नौवां फ़ायदा इसका है, गाजर में कई प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो हृदय को ताकतवर बनाने में मदद करते हैं। गाजर खाने से हृदय की नसनाड़ियों में जमा हुआ जो फैट होता है वो घुलता है और रक्त प्रवाह को सुचारू ढंग से गाजर चलाने में मदद करती है। मतलब हार्ट का जो ब्लॉकेज है, जो कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है वो कम होता है। और गाजर में मौजूद बीटा कैरोटीन, अल्फा कैरोटीन और ल्यूटिन हृदय रोगों से बचाने में मदद करती है। इस प्रकार से देखा गाजर कितना महत्वपूर्ण है। आगे इसके और भी कुछ फ़ायदे मैं आपको बता रहा हूँ। दसवां इसका फ़ायदा दोस्तों मित्रों, गाजर में कई प्रकार के एंटीऑक्सीडेंट होते हैं। इसके अलावा गाजर का में जो है ना सूक्ष्म कीटाणुनाशक होती है गाजर। इसको खाने से दांतों का दर्द ठीक होता है, मसूड़े स्वस्थ होते हैं और दांतों में लगा हुआ कीड़ा मर जाता है। ग्यारहवां फ़ायदा गाजर का ये है कि गाजर में एंटी एजिंग गुण होते हैं। ये बढ़ती उम्र को रोकती है गाजर, मतलब आपको हमेशा जवां युवा बनाए रखने में मदद करती हैं। और जो महिलाएं युवा दिखना चाहती हैं वो गाजर को अपनी डेली लाइफ में ज़रूर शामिल करें। बारहवां फ़ायदा ये है कि गाजर मौसमी सब्जी है, इसे केवल सर्दी के मौसम में खाना सबसे अच्छा माना जाता है। वर्ष भर आने वाली हानिकारक रासायनिक गाजर खाने से बचें, स्वास्थ्य को बर्बाद कर सकती है। वर्ष भर मैगी चाउमीन में पकने वाली गाजर जो है ना बहुत ही हानिकारक होती है। तेरहवां फ़ायदा, देसी घी में बना गाजर का हलवा भूख बढ़ाता है, खून बढ़ाता है व स्फूर्ति को बढ़ाता है। चौदहवां फ़ायदा, गाजर का मुरब्बा रक्त पित्त, बवासीर, संग्रहणी, लीवर की सूजन, नेत्र रोगों एवं वात रोगों को ठीक करता है। पंद्रहवां फ़ायदा, गाजर के अन्य नाम संस्कृत भाषा में गाजर को अंजन, गुंजन कहते हैं। इसके अलावा नारंग एवं वर्णक भी इसके नाम है। सोलहवां फ़ायदा, पेट में कई प्रकार के ऐसे बैक्टीरिया होते हैं जो भोजन को ठीक प्रकार से पचाने में मदद करते हैं। गाजर खाने से पेट में गुड बैक्टीरिया बढ़ते हैं और बैड बैक्टीरिया नष्ट करते हैं ये गाजर, क्योंकि गाजर में एंटीबैक्टीरियल जो प्रॉपर्टी होती है वो कीटाणुओं को नाश।
नष्ट करती रहती मतलब। सत्रहवां फ़ायदा, ऐसी महिलाएं जिनका यौवन क्षीण हो रहा हो, जवानी में बुढ़ापा आ गया हो, और वो महिलाएं गाजर को ज़रूर खाएं। गाजर खाने से हमेशा यौवन बना रहता है और वो हमेशा युवा और खूबसूरत दिखेंगी। इसलिए दोस्तों मित्रों, मैं ये विश्वास के साथ कि ये वीडियो आपको पसंद आएगा, दूसरों को भी शेयर कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी प्रकार के महत्वपूर्ण स्वास्थ्य के लिए अच्छी अच्छी वीडियो मैं लेकर आऊँगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।